क्या वाकई में दा बिग रण मसीन केंड डवी डवी का सबसे खतरनाक मॉंस्टर है हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ राहूल पंडे तो आज की वीडियो काफी तहल का मचाने वाली है क्यूंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे डवी डवी के टोप 10 सबसे खतरनाक मॉंस्टर और फीनोम के बारे में ऐसे सुपस्टार जो देखने में काफी ड्रावने लगते हैं जो अंदेरे में आते हैं एकदम से गायब हो जाते हैं अपने हातों से बिजलिया कड़काते हैं पटाका फोड के दिखाते हैं ऐसे सुपस्टार जिनका नाम सुनते ही अच्छे-च्छे सुपस्टार के पसीने छुड़ जाते हैं दोस्तो इस टोप 10 की लिष्ट में कुछ मॉंस्टर है फीनोम है नाइट मेर है और कुछ ऐसे सुपस्टार भी है जिनका घुसा ही काफी है किसी भी सुपस्टार के आज की वीडियो में तो दोस्तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरू देखना और अगर वीडियो चलेगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करते ना इसके अलावा इंस्टाग्राम पर फोल लग कीजे राहूल पंडेत को और फुल सपोर्ट काफी दूम मचाई है दोस्तो बूगी मैन अपने टाइम का काफी खतरनाक और गिनोना सुपरस्टार है एक ऐसा सुपरस्टार जो अपने मूँ में थूक खटा करके उसका जाग बनाकर लाता था जो की देखने में काफी घिनोना लगता था जिससे लोगों को घिन आती थी इसके अलावा बूगी मैन फाइट के दोरान अपने साथ केचुए भी लेकर आता था और अपने सामने वाले विरोधी रेसलर को ड्राने की कोसिस करता था यही नहीं दोस्तो बूगी मैन फाइट खतम होने के बाद उन केचुओं को खा भी जाता था दोस्तो नमबर 9 पर है पापा सेंगो दोस्तो पापा सेंगो WWE का एक ऐसा सुपरस्टार है जिसे हम WWE का तांतरिक सुपरस्टार भी बोल सकते हैं क्योंकि दोस्तो पापा सेंगो फाइट के दोरां अपने तंत्र मंतर का सहारा ले कर सामने वाले विरोधी रेसलर को फाईट में हरा देता था, जो की देखने में काफी ड्रावना लगता था जिसे देखकर सब हैरान हो जाते थे दोस्तो नमबर एट पर है दा फ्रीक लार्सुलेवन दोस्तो लार्सुलेवन एक संकी टाइम मोंस्टर है जिसकी हाइट 6.3 नींच और वेर 330 पाउंड होने के बावजूद लार्सुलेवन की बोड़ी बिल्कुल एक पहार जैसी है चटान जैसी है जो की देखने में दाणव जैसा लगता है दोस्तो लार्सुलेवन WWE का काफी खतरनाक मोंस्टर है लार्सुलेवन ने NXT में काफी तहलका मचाया है दा लिमिट लेस कीथली को फाइट में हराया है इसके अलावा मेन रोश्टर के अंदर भी लार्स उलेवन ने काफी धूम मचाई है लार्स उलेवन के साथ कोई न कोई पंगे बाजी लगी रहती है नहीं तो WWE के पूरे प्लैन थे लार्स उलेवन को एक तगड़ा मोंस्टर बनाने के क्योंकि दोस्तो लार्स उलेवन बिल्कुल सिंपल तरीके से आता है फिर भी सामने वाले विरोधी रेसलर के पसीने छूड़ जाते हैं दोस्तो नमबर सेवन पर है दा मोंस्टर अमंग मैन ब्रॉन इस्टोमेन दोस्तो ब्रॉन शोमेन आज के टाइम का ड्रॉन शोमेन का काफी तगड़ा मोंस्टर है इस बात में कोई दोराय नहीं है क्योंकि दोस्तो मोंस्टर का काम सिर्फ तहल का मचाने का होता है और ब्रॉन शोमेन ने बैक स्टेज काफी तहल का मचाया है दोस्तो आज के टाइम में WWE ने ब्रॉण शोमैन के मोंस्टर वाले करेक्टर की दज्या उड़ा दी है क्यूंकि फेस के करेक्टर में ब्रॉण शोमैन इतने ज़्यादा खतरनाक नहीं लगते जितने हील के करेक्टर में लगते हैं दोस्तो जिस टाइम ब्रॉण श्रोमैन ने WWE में अपना डेबिट किया था उच टाइम ब्रॉण श्रोमैन देखने में ज्यादा खतरनाक और तगड़े मोंस्टर लगते थे लेकिन फिर भी दोस्तो हम इतना कह सकते हैं कि स्ट्रेंथ के हिसाब से देखा जाए तो वाकई में ब्रॉण श्रोमैन आज के टाइम के WWE के काफी तगड़े मोंस्टर है दोस्तो नमबर 6 पर है दा फीन्ड ब्रेवाइट दोस्तो जिस तरह स्ट्रेंथ के हिसाब से देखा जाए तो ब्रॉण श्रोमैन आज के टाइम का WWE का सबसे तगड़ा मोंस्टर है ठीक उसी तरह गिमिक के हिसाब से देखा जाए तो दा फीन्ड ब्रेवाइट आज के टाइम का WWE का सबसे खतरनाक मोंस्टर है क्योंकि दोस्तो दा Fiend Bray White की Entrance Theme काफी ड्रावनी है Fiend Bray White का मुखोटा काफी ड्रावना है इसके अलावा Fiend Bray White 8 से 10 फिनिसर खाने के बावजूध हार नहीं मानता Fiend Bray White की Fight काफी हटके होती है जिसको देखने के लिए लोग काफी ज़्यादा excited होते है दोस्तो नमबर 5 पर है दा Icon Sting दोस्तो Sting WCW का एक ऐसा सुपस्टार है जिसकी तुलना WWE के सुपस्टार The Undertaker से की जाती है क्योंकि जिस तरह The Undertaker WWE का सबसे बड़ा फीनोम है ठीक उसी तरह The Sting WCW का सबसे बड़ा आइकोन है दोस्तो The Undertaker की तरह Sting भी अंदेरे में आता है एकदम से गायब हो जाता है यहां तक कि इन दोनों सुपस्टार की ड्रेस भी काफी हद तक मिलती जुलती है दोस्तो The Undertaker की तरह The Sting भी अपने टाइम का WCW का सबसे खतरनाख सुपस्टार है एक टाइम पर इस टिंग का नाम सुनते ही अच्छे अच्छे सुपस्टार के पसीने छूड़ जाते थी दोस्तो नमबर 4 पर है The Beast Incorned Brock Lesnar दोस्तो The Beast Incorned Brock Lesnar एक ऐसा सुपस्टार है जिसका नाम सुनते ही तगड़े से तगड़े सुपस्टार के रोंगटे खड़े हो जाते है दोस्तो Brock Lesnar एक ऐसा सुपस्टार जिसे ना तो मुखोटा पहनने की जरूरत है ना ही अंदेरे में आने की जरूरत है और ना ही Brock Lesnar को किसी मोंश्टर वाले गिमिक की जरूरत है क्योंकि Brock Lesnar का घुसा ही काफी है किसी भी सुपस्टार के अंदर अपना डर पैदा करने के लिए किसी भी सुपस्टार के भसूरी भरने के लिए दोस्तो WWE के अंदर जितने भी खतरनाक सुपस्टार है वो सिर्फ रिंग के अंदर खतरनाक होते हैं क्योंकि वो उनका कैरेक्टर होता है लेकिन बैक्स्टेज सब नॉर्मल होते हैं लेकिन ब्रोक लेसनर एक ऐसा सुपरस्टार है जो रिंग के अंदर भी खतरनाक है और बैक्स्टेज भी ब्रोक लेसनर से कोई ज़्यादा फालतू नहीं बोलता क्यूंकि सब को पता है ब्रोक लेसनर एक रियल बीस्ट है जो अगर अपनी पे आ जाये तो किसी भी सुपरस्टार के भसूरी भर देगा और ऐसा कई बार हुआ है कि ब्रोक लेसनर ने रिंग के अंदर और बैक स्टेज स्क्रिप्ट से बाहर जाकर अच्छे अच्छे सुपरस्टार की अकल ठिकाने लगाई है दोस्तो नमबर थ्री पर है इंडिया की आन बान सान दा गरेट खली दोस्तो दा गरेट खली WWE का एक ऐसा सुपरस्टार जिसे WWE के अंदर अपने सुरुवाति दिनों में दा जाइंट मॉंस्टर के नाम से जाना जाता था क्यूंकि दोस्तो साथ फुट तीन इंच हाइट और 418 पाउंड वेट होने के बाब जूर दा गरेट खली की बोड़ी काफी ज़्यादा मस्कुलर थी दोस्तो अपने सुरुवाति दिनों में दा गरेट खली इतने लंबे चोड़े और तगड़े सुपरस्टार थे की बिक्षो और केंज जैसे साथ फुट जाएंट सुपरस्टार भी दा गरेट खली के सामने काफी हलके नजर आते थे यही नहीं दोस्तो जोन सीना, स्वान माइकल, बतिस्ता और दी अंड़ा टिकर जैसे सुपरस्टार को दा गरेट खली ने फाइट में धूल चटाई थी और डव्ड़े के अंदर अपने नाम की काफी तगड़ी दहसत पैदा की थी की दा गरेट खली के नाम सुनते ही अच्छे चे सुपरस्टार के पसीने छूड़ जाते थे दोस्तो नमबर टू पर है दा डेड मैन और दा फी नॉम दी अंड़ा टिकर दोस्तो अंडर टेकर डव्ड़ु ए का एक ऐसा सुपरस्टार जो की एक भूत है जो मर के जिंदा हो जाता है जिसकी आत्मा उसकी मटकी में है दोस्तो अंडर टेकर एक ऐसा सुपरस्टार है जिसके बारे में हर कोई जानता है जिसने WWE कभी नहीं देखी उसने भी Undertaker का नाम जरू सुना होगा दोस्तों Undertaker WWE का सबसे खतरनाक सुपरस्टार है जिसके भहुत सारे करेक्टर है जैसे Western Motician, The Dead Man, Lord of Darkness, Ministry of Darkness, American Badass, Big Evil और The Phenom दोस्तों वैसे तो Sting की तुलना The Undertaker से की जाती है और यही कारण है कि Undertaker versus Sting एक ड्रीम मैच है लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से The Undertaker Sting के मुकाबले अपने टाइम का जादा खतरनाक सुपरस्टार है क्यूंकि दोस्तों बोलीवुड के अंदर अक्से कुमार की मुवी खिलाडी को खिलाडी में The Undertaker के करेक्टर का इस्तमाल किया गया था दोस्तों अगर Sting Undertaker से जादा खतरनाक होता तो इस मुवी में Sting के करेक्टर का इस्तमाल किया जाता ना कि Undertaker के क्योंकि दोस्तों वाकई में उस टैम में दी अंडर टेकर डेडमन के नाम से काफी ज़्यादा फेमस हो गए थे हर गली के नुकड में दी अंडर टेकर के नाम के चर्चे थे और दोस्तों नमबर वन पर है दा बिग रेड मसीन केन दोस्तो केन WWE का एक ऐसा खतरनाक सुपरस्टार है जो हर एंगल से मोंश्टर जैसा लगता है फिर चाहे केन की एंटरेंस थीम हो केन का मुखोटा हो या फिर केन की मोंश्टर वाली ड्रेस हो दोस्तो साथ फुट हाइट और 326 पाउंड वेट होने के बावजूद केन की बोड़ी काफी ज्यादा तगड़ी और मस्कुलर थी जिसके कारण केन की ड्रेस उस पर बिल्कुल फिट बैठती थी कि देखने में लगता था कि रियल में कोई साथ फुट लंबा चोड़ा और तगड़ा मोंश्टर आ रहा है इसके अलावा दोस्तो केन के चलने का स्टाइल केन की फाइड करने का स्टाइल बिल्कुल एक रियल मोंश्टर जैसा था इसके अलावा दोस्तों केन एक ऐसे सुपरस्टार है जिसको देकर बाकी की रेसलिंग कमपनी ने भी अपनी कमपनी में एक मौन्स्टर का करेक्टर रखना शुरू कर दिया था लेकिन फिर भी दोस्तों चाहे कितने भी monster आ जाएं या फिर कितने भी खतरनाक superstar आ जाएं लेकिन केन जैसा monster ना तो कोई था ना कोई है और मुझे नहीं रखता आने वाले time में कोई होगा दोस्तों केन Attitude Era के time में काफी जादा famous हो गया था लेकिन WWE ने उसके monster वाले character का ठीक से इस्तमाल नहीं किया अगर WWE Kane का ठीक से इस्तमाल करती तो वाकई में Kane WWE के अंदर और भी ज्यादा तहल का मचा देता लेकिन फिर भी दोस्तों ये सिर्फ मेरा opinion है आपको के लगता है वो आप मुझे comment के थूरू बता सकते हैं कि आपके हिस आप से कौन है WWE के top 10 सबसे खतरनाक superstar तो दोस्तों ये थी मरी आज की वीडियो जिस पर मैंने रखा है 1500 लाइक का target अगर आप चाते हो कि मैं ऐसे ही top 10 वाली वीडियो लाता रहूं तो प्लीज इस वीडियो पर 1500 लाइक का target कम्प्लीट कर देना